Hello and welcome to Edu Arena. So इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं RRB NTPC के द्वारा जारी किए गए एग्जाम शेड्यूल के बारे में। इस शेड्यूल के अंदर कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चीजें हैं वो आपको मैं दिखाऊंगा ऑफिशियल डॉक्यूमेंट के जरिए। अगर आपने ऑफिशियल डॉक्यूमेंट देख लिया है, एग्जाम शेड्यूल से आप परिचित हैं तो बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं देखा है वो देख लें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जान लेते हैं एग्जाम शेड्यूल के बारे में। सबसे पहली और महत्वपूर्ण बात यह है कि इस एग्जाम को एक करोड़ पच्चीस लाख लोग देने वाले हैं, जिसमें फर्स्ट फेज के लिए तेईस लाख कैंडिडेट्स को चुना गया है और यह फर्स्ट फेज 28 दिसंबर से 13 जनवरी के बीच ऑर्गेनाइज किया जाएगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि आप अपना एग्जाम सिटी और डेट यह जो है एग्जाम शुरू होने से 10 दिन पहले आप देख सकेंगे। इसके अलावा जो S C S T candidate हैं उनके लिए ट्रैवलिंग पास 10 दिन पहले डाउनलोड किए जा सकते हैं आरआरबी की वेबसाइट्स के जरिए। इसके अलावा आप अपना admit card एग्जाम शुरू होने से 4 दिन पहले डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो तीसरा पॉइंट है इसको ध्यान से देखिएगा, ये काफी महत्वपूर्ण है। जिन कैंडिडेट्स का नंबर इस फेज के अंदर नहीं आएगा उनको एक मैसेज भेजा जाएगा। उस मैसेज में यह लिखा होगा, dear candidate you are not scheduled in the present phase, please wait for intimation from RRBs. ये आपको मैसेज मिलेगा अगर आप इस फेज के अंदर नहीं हैं। चौथी महत्वपूर्ण बात यह है कि आप अगर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भूल जाते हैं तो उसको रिकवर कैसे करेंगे, क्योंकि आपको अपना admit card download करने के लिए उसकी जरूरत पड़ेगी। तो उसके लिए एक खास लिंक आरआरबी के द्वारा जारी किया जाएगा जिसके जरिए आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जान सकेंगे। ये कुछ महत्वपूर्ण बातें थी जो आरआरबी ने जारी की हुई हैं और ये नोटिफिकेशन जारी किया था 17 तारीख को। ऑलराइट, तो मिलता हूं आपसे किसी और अपडेट के साथ। Thank you for watching.